नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सक्षम चौबे। स्वागत है आपका हमारे चैनल Saksham Ayurveda में। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं Muscular Dystrophies In Children के बारे में। Muscular Dystrophy मतलब मसल से रिलेटेड कोई डिस्ट्रॉफी हो गई हो, उनकी बनावट में कोई डिस्ट्रॉफी हो गई हो, कोई गड़बड़ी हो गई हो, उसको Muscular Dystrophy कहा जाता है। तो सबसे पहले तो देखते हैं Muscular Dystrophy में डिस्ट्रॉफी का क्या मीनिंग होता है। Dystrophy is a Greek word which literally means aberrant nourishment. Aberrant nourishment मतलब एबनॉर्मल नरिशमेंट। जैसा नरिशमेंट उसे मिलना चाहिए था उससे हटके कोई एबनॉर्मल नरिशमेंट हो गया हो तो उसको डिस्ट्रॉफी कहा जाता है। Muscular Dystrophy are hence aberrant nourishment of muscle fibres. Obviously ये मसल फाइबर्स के एबरेंट नरिशमेंट के बारे में बात हो रही है यहाँ पे। Muscular Dystrophies have a genetic basis of primary myopathy. ये जेनेटिक बेसिस होता है इनका। प्राइमरी मायोपैथी, मायोपैथी मतलब मायो मतलब मसल और पैथी मतलब कोई पैथोलॉजिकल कंडीशन हो गई हो। They are inherited neuromuscular disorders. ये न्यूरोमस्कुलर यानी नर्व और मसल से रिलेटेड डिसऑर्डर्स होते हैं of skeletal muscle with progressive clinical course, degeneration of muscle and death of muscle fibres. Progressive clinical course हो सकता है, डीजनरेशन ऑफ मसल हो सकते हैं या finally death of muscle fibres भी हो सकती है। अब हम बात कर लेते हैं टाइप्स ऑफ Muscular Dystrophy की कि Muscular Dystrophy कितने तरीके के होते हैं। ऐसे तो ये कई तरीके के होते हैं, पर हम यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट Muscular Dystrophies के बारे में बात करेंगे, जिसमें से पहला है हमारा डिस्ट्रोफिनोपैथी। डिस्ट्रोफिनोपैथी डिस्ट्रोफिनोपैथी के दो अंदर दो आते हैं, ड्यूकेन Muscular Dystrophy और बेकर Muscular Dystrophy, जिसे डीएमडी और बीएमडी से भी डिनोट किया जाता है। आगे हम देखेंगे कि डिस्ट्रोफिनोपैथी क्या होता है और ड्यूकेन Muscular Dystrophy यानी डीएमडी क्या होता है। बेसिकली डिस्ट्रोफिनोपैथीज में डिस्ट्रोफिन जीन में प्रॉब्लम होती है। डिस्ट्रोफिन जीन में पैथी होने की वजह से जो Muscular Dystrophy होती है वो डिस्ट्रोफिनोपैथीज होते हैं। दूसरा टाइप है हमारा फेसियोस्कैपुलो ह्यूमरल मसल डिस्ट्रॉफी, जैसा कि इसका नाम सजेस्ट करता है, स्कैपुला और ह्यूमरस बोन के बीच में Muscular Dystrophy होती है। तीसरा टाइप है हमारा लिम्ब गर्डल Muscular Dystrophy, जहाँ पे लिम्ब गर्डल में मसल डिस्ट्रॉफी होती है। और चौथा टाइप है हमारा मायोटोनिक डिस्ट्रॉफी टाइप वन। तो अब हम देखते हैं ड्यूकीन Muscular Dystrophy क्या होती है, डीएमडी जिसे हम शॉर्ट में रिप्रेजेंट करते हैं। सबसे पहले तो ये most common hereditary neuromuscular disease है, सबसे ज़्यादा यही पाया जाता है। It has a X linked recessive pattern of inheritance. इसका पैटर्न जो होता है इनहेरिटेंस का वो एक्स लिंक्ड रिसेसिव पैटर्न होता है। It is expressed in male progeny while female is carrier. ये मेल प्रोजीनी जो होते हैं, जो बच्चे पैदा होते हैं मेल होते हैं, उनमें ये एक्सप्रेस होता है, जबकि फीमेल हमेशा कैरियर होती है। इसमें gene X P twenty one affected होता है। जो अफेक्टेड जीन है उसका नाम एक्स पी ट्वेंटी वन होता है। इसके इंसिडेंस की बात करें तो one is to thirty five hundred live way male birth में ये होता है, मतलब पैंतीस सौ में से एक किसी मेल बच्चे में ये बीमारी पाई जाती है।
अब हम बात करते हैं इसके एटियोपैथोजेनेसिस के बारे में। तो एटियोपैथोजेनेसिस में क्या क्या हो सकता है? Necrosis and degeneration of muscle fibres हमें मिल सकता है, या फैगोसाइटोसिस ऑफ डीजेनरेटिंग फाइबर्स मिल सकता है, या एबनॉर्मली स्मॉल फाइबर्स बन गए हों, या डीजेनरेटेड फाइबर्स जो हैं वो फैट टिश्यूज से रिप्लेस कर दिए गए हों, ये ये हमें इसमें मिल सकता है। अगर हम बात करें इसके क्लिनिकल फीचर्स के बारे में, तो इसमें difficulty in standing, walking, climbing stairs, जो बच्चा होगा उसको खड़े होने में, चलने में, सीढ़ियाँ चढ़ने में दिक्कत होगी। क्लमजी वॉक होगी उसकी, फॉल ऑन फ्लैट सरफेस, यानी अगर फ्लैट सरफेस भी है तो भी उस पर चलते हुए वो बच्चा गिर जाया करेगा। इसमें एक काफ़ी इंपॉर्टेंट साइन मिलता है जिसे गोवर साइन कहते हैं। इसमें difficulty in standing from any recumbent position होता है, मतलब बच्चा जब गिर जाता है या फिर चलते चलते गिर गया या लेटा हुआ है तो उसको उठने में काफ़ी तकलीफ़ होती है, वो सीधा नहीं उठ सकता, किसी चीज़ का सहारा लेकर फिर वो उठता है। वो अपने घुटनों का सहारा लेकर भी उठ सकता है, किसी दीवार का सहारा लेकर भी उठ सकता है। अगला फीचर जो हमें मिलता है इसमें वो है हाइपोटोनिया, यानी मसल्स में टोन गायब होता है या फिर नहीं होता। लॉर्डोसिस भी इसका काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर है जिसमें लंबर लॉर्डोसिस मिलता है। फॉरवर्ड थ्रस्ट टमी, ये जो बच्चा होता है उसका पेट आगे की तरफ निकला होता है, इसका टमी आगे की तरफ निकला होता है। स्यूडो हाइपरट्रॉफी मिलती है काफ मसल्स की, डेल्टॉइड की और टंग की। इन काफ मसल, डेल्टॉइड और टंग की स्यूडो हाइपरट्रॉफी मिलती है, वो एक्सेसिव बढ़े हुए मिलते हैं हमें। अगला हमें मिलता है इसमें वैडलिंग गेट, जिसे ट्रेंडेलनबर्ग गेट भी कहते हैं, जिसमें बच्चा एक साइड से लचक के चलता है और हमें इसमें कॉन्ट्रैक्चर्स भी मिल सकते हैं। अगर हम बात करें इसके इन्वेस्टिगेशन की कि हम इसको इन्वेस्टिगेट कैसे करेंगे, हमें पता कैसे चलेगा कि ये डीएमडी है, ड्यूकेन Muscular Dystrophies बच्चे को हुआ है, तो उसके इन्वेस्टिगेशन में सीरम क्रिएटिन फॉस्फोकाइनेज बढ़ा हुआ मिलता है। इलेक्ट्रोमायोग्राफी से हम इसे पता कर सकते हैं, मसल बायोप्सी से पता किया जा सकता है, बच्चे की ईसीजी करवा के पता किया जा सकता है, क्योंकि इस बीमारी में कार्डियक एक्टिविटीज़ भी अफेक्टेड होती हैं। बाकी मल्टीप्लेक्स पीसीआर से उसका जेनेटिक इंफॉर्मेशन निकाला जा सकता है। अब हम बात करते हैं इसके मैनेजमेंट की। वैसे तो कोई सेफ़ और इफेक्टिव ट्रीटमेंट अभी तक है नहीं इसका। स्टेरॉयड थेरेपी चलाई जाती है जिसमें एडवर्स ड्रग रिएक्शंस मिलते हैं। उसमें प्रेडनिसोलोन चलाया जाता है, प्रेडनिसोलोन ड्रग चलाई जाती है point seven five milligram per K G per day के हिसाब से for first ten days of each month ये होता है। बाकी इसके अलावा एक और ड्रग चलाई जाती है जिसे डेफ्लाजाकॉर्ट भी कहते हैं, डेफ्लाजाकॉर्ट। बाकी इसमें फिजियोथेरेपी की जा सकती है, उसके एक्सरसाइजेज उसे करवाए जा सकते हैं, वॉकिंग की एक्सरसाइज करवाई जा सकती है। इमोशनल सपोर्ट बहुत ज़रूरी होता है ऐसे बच्चों में, और काउंसलिंग ऑफ पेरेंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पेरेंट्स की काउंसलिंग करके उन्हें इस बीमारी के बारे में समझाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है।
इसके बाद हम बात करेंगे facio scapulo humeral muscle dystrophy के बारे में। ये हमारा दूसरा टाइप का मस्कुलर डिस्ट्रॉफी था। पहले इसके पहले हमने डीएमडी के बारे में बात कर लिया, अब हम इसके बारे में बात करेंगे। फेसियो स्कैपुलो ह्यूमरल मसल डिस्ट्रॉफी, इसके क्लिनिकल फीचर्स में एसिमेट्रिकल फेशियल वीकनेस मिल सकता है, मतलब जो फेस होगा उसमें एसिमेट्रिकली एक किसी साइड पे फेशियल वीकनेस मिल जाएगा। Humeral and truncal and lower limb weakness इसमें मिलता है। पोपाय आर्म अपीयरेंस मिलता है। पोपाय आपने सबने कार्टून देखा होगा, उसमें उसके हाथ जो होते थे वो काफ़ी बढ़े हुए मिलते थे, फूले से हाथ रहते थे उसके, तो इस तरीके का अपीयरेंस इसमें भी मिलता है। Lower abdominal muscles are weaker than upper abdominal muscle resulting in Beevor's sign. ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट साइन है, Beevor's sign. High frequency hearing loss मिल सकता है, रेस्ट्रिक्टिव रेस्पिरेटरी डिजीजेज इसमें मिल सकती हैं। इस बीमारी के बारे में आपको ये समझना है कि फेसियो स्कैपुलो ह्यूमरल यानी स्कैपुला और ह्यूमरस के बीच में मसल डिस्ट्रॉफी हुई है तो उसे facio scapulo humeral muscle dystrophy कहते हैं। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले टाइप ऑफ मस्कुलर डिस्ट्रॉफी की तरफ, जिसका नाम है लिम्ब गर्डल मस्कुलर डिस्ट्रॉफी। जैसा कि इसका नाम सजेस्ट करता है, लिम्ब गर्डल, लिम्ब गर्डल्स में मस्कुलर डिस्ट्रॉफी का हो जाना लिम्ब गर्डल मस्कुलर डिस्ट्रॉफी कहलाता है। इसके पैटर्न की बात करें तो ऑटोसोमल रिसेसिव इनहेरिटेंस होता है। प्रीडोमिनेंट लोअर एक्सट्रीमिटी वीकनेस मिलता है इसमें, कार्डियक एरिथमियाज मिलते हैं और सीरम क्रिएटिन काइनेज एलिवेटेड मिलता है। इन्वेस्टिगेशन में हमने डीएमडी के इन्वेस्टिगेशन में भी देखा था, उसमें भी एलिवेटेड मिलता था फॉस्फोकाइनेज, इसमें सीरम क्रिएटिन काइनेज एलिवेटेड मिलता है। लिम्ब गर्डल डिस्ट्रॉफीज नाम ही सजेस्ट कर रहा है कि लिम्ब गर्डल डिस्ट्रॉफीज इसमें मिलेंगे। ट्रीटमेंट इसका सिम्टोमेटिक होता है, यानी लाक्षणिक चिकित्सा हम करते हैं, जो लक्षण हमें मिलते हैं उसके हम ट्रीटमेंट के लिए आगे बढ़ते हैं। अगला और आखिरी टाइप जो हम बात करेंगे वो है मायोटोनिक डिस्ट्रॉफी टाइप वन। ये मोस्ट कॉमन मस्कुलर डिस्ट्रॉफी होती है एडल्ट्स की। वैसे तो हम यहाँ बच्चों की बात कर रहे हैं, लेकिन most common most common muscular dystrophy of adults होती है myotonic dystrophy type one. It is transmitted in autosomal dominant manner. Autosomal dominant manner में ये ट्रांसमिट होती है। क्लिनिकल फीचर में मायोटोनिया मिलता है। मायोटोनिया का मतलब हो गया मसल हमेशा टोन्ड रहेंगी, अगर कॉन्ट्रैक्ट हो गई तो वो कॉन्ट्रैक्टेड स्टेट में ही रहती हैं। फेशियल वीकनेस मिलेगी, डिस्टल लिम्ब वीकनेस मिलेगा, कैटरैक्ट्स मिल सकते हैं, फ्रंटल बाल्डनेस भी इसका फीचर होता है। कार्डियक, यह स्पेलिंग गलत लिखी हुई है, कार्डियक एक्टिविटीज़ डिस्टर्ब रहती हैं, बाईप्लेजिया मिलता है और क्लब फुट भी इसमें एक अपीयरेंस हमें मिलता है। There may be history of decrease fetal movement और यहाँ भी स्पेलिंग गलत लिखी हुई, पॉलीहाइड्रोएमनियोस होगा। जो इसकी मदर होगी उसमें हमें एक हिस्ट्री मिल सकती है कि जब फीटल लाइफ में इस बच्चे में पॉलीहाइड्रोएमनियोस की कंडीशन मिली हो सकती है या डिक्रीज्ड फीटल मूवमेंट भी मिल सकता है हिस्ट्री।
जेनेटिक जेनेटिक टेस्टिंग इसमें कंफर्मेटरी होती है। जब जेनेटिक टेस्टिंग करवा ली जाती है तो कंफर्म हो जाता है कि इसको मायोटोनिक डिस्ट्रॉफी ही हुआ है। तो दोस्तों, इसी के साथ हमारा मायोटोनिक डिस्ट्रॉफी और limb girdle muscular dystrophy, facioscapulohumeral dystrophy और ड्यूकीन मस्कुलर डिस्ट्रॉफी टॉपिक ख़त्म हुआ। मस्कुलर डिस्ट्रॉफीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी और प्रैक्टिकली भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में जानना समझना बहुत ज़रूरी होता है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।